नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं ऋचा त्रिपाठी आज आपको बताने जा रही हूँ पैरों पे वैक्स किस तरह से करनी है। तो सबसे पहले आपको वैक्स को गर्म कर लेना है, उसके बाद में पैर में आप पाउडर लगा लेंगे अच्छे से और वैक्स को स्पैचुला की हेल्प से लगाते जाएंगे। एक जो हेयर का डायरेक्शन है उसके आपको सीधा ही वैक्स लगाना है और अपोजिट डायरेक्शन में स्टिप को निकालनी है। आप ग्रोथ देख रहे हैं कितना ज़्यादा ग्रोथ है, बट आप देखेंगे कि एक बार में ही निकल रहा है। तो स्पैचुला आपको स्ट्रेट चलाना है, वैक्स गर्म होना चाहिए, अच्छे से प्रेस करना है स्टिप रखने के बाद में, और खींचते टाइम भी आपको झटके से खींचना है, अदरवाइज़ धीरे से खींचेंगे तो हेयर टूट जाएगा, जिससे कि क्लाइंट्स को प्रॉब्लम हो जाती है। तो इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है, हाइजीन का ध्यान रखना है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको आपको ध्यान रखना होता है। ध्यान से देखिएगा, पास से स्पैचुला में वैक्स लिया हमने और हम लगा रहे हैं। इस तरह से देखिएगा, छोटे छोटे पार्ट में करना है, बहुत बड़ा पार्ट मत लीजिएगा, अदरवाइज ये देखिएगा इस तरह से निकल जाता है। अगर आप बहुत ज़्यादा इकट्ठा पार्ट खींचेंगे, हेयर में ग्रोथ है तो फिर प्रॉब्लम स्किन में हो जाती है, तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। ये देखिएगा इस तरह से हमने लिया, छोटा पार्ट लगाया, स्टिप को रखा और इस तरह से हमने हेयर निकाल दिया। और अगर आपको नीड हो तो आप स्टिप चेंज करते जाइएगा। यही हम हेयर को, लेग को इनका टर्न करके हम निकाल देंगे, फिर से उस पर स्पैचुला से वैक्स लगाएंगे। जहाँ तक इनको हाफ लेग कराना है तो हाफ लेग में ही हम वैक्स लगाएंगे, छोटे छोटे पार्ट में लगाएंगे और निकालते जाएंगे। बहुत जल्दबाजी मत करिएगा। अगर ग्रोथ है तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान में रखनी है कि बड़े पार्ट नहीं करने हैं। बहुत ज़्यादा बड़े पार्ट करके आप वैक्स लगाएंगे और सीधा स्टिप निकाल देंगे तो रैशेस होने के चांस हो जाते हैं। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें। स्टिप तेज़ी से खींचें, झटके से, क्योंकि जैसे ही आप झटके से खींचेंगे तो हेयर जो है वो जड़ से निकलेंगे, अदरवाइज़ धीरे से खींचेंगे कस्टमर को पेन भी होगा और हेयर आपका जड़ से नहीं निकलेगा, बाल जड़ से नहीं निकलेगा, जिसकी वजह से स्किन इरिटेट होती है। तो इस चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है। ये टैन होता है ये वाला हिस्सा भी, तो क्योंकि बैक से टैनिंग ज़रूर निकलती है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रख के आप हर हिस्से पे वैक्स को अप्लाई करें, जिससे टैनिंग भी अच्छे से रिमूव हो जाए। ये मेरे पार्लर का रियल वर्क है। मैं आपको कोशिश करती हूँ कि रियल वर्क ही दिखाऊँ और उसी से सिखाने की कोशिश करती हूँ, आप अच्छे से सीख पाएँ और आप भी अपने पार्लर में अच्छे से काम कर पाएँ। ये देखिएगा स्टेप चेंज कर ली है हमने, क्योंकि अब उसमें नहीं हो सकता है उस स्टेप से। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होता है। छोटे छोटे पार्ट में ही निकालें, एकदम से मत निकालें। अगर आप बिगनर्स हैं तो और भी छोटे पार्ट करें तब निकालें। ये देखिएगा इससे ज़्यादा ग्रोथ वाले हिस्से में नहीं निकालना है। मैं बार बार आपको ये चीज़ समझा रही हूँ, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो जैसे ही हमारी अब वैक्स हो जाती है उसके बाद में क्या करेंगे, वाइप से पोंछ देंगे अच्छे से।
मसाज करेंगे इनका किसी भी अच्छे मॉइस्चराइज़र से या आफ्टर वैक्स लोशन आते हैं, आप कुछ भी लगा सकते हैं। तो इस चीज़ का हमेशा आपको ध्यान रखना है क्योंकि स्किन इरिटेट होती है तो एंड में मॉइस्चराइज़र से मसाज करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे हमने चॉकलेट वैक्स का यूज किया हुआ है। आप कोई भी वैक्स जो आपके पार्लर में चलती हो आप उसका यूज करके काम कर सकते हैं। आप अगर डिटेल में वैक्स का वीडियो देखना चाह रहे हैं कि कौन सी वैक्स कहाँ यूज करनी चाहिए तो वो भी मैं आपको बता दूंगी। कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करिएगा। मैं कोशिश करती हूँ आपको अच्छे से पार्लर सिखा सकूँ, फुल डिटेल में आपको जानकारी प्रोवाइड करा सकूँ, इसलिए मेरे मैं ये चैनल बनाया हुआ है और बिगनर्स के लिए ही है मेरा ये चैनल, क्योंकि मैं बहुत सारे हैं वीडियो, बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो आपको दिखाते हैं, तरह तरह की वीडियो आपको देखने को मिलेंगे, बट मेरा चैनल बिगनर्स के लिए है क्योंकि मैं बहुत बारीकी से और वो चीज़ें बताती हूँ जो कोई भी नहीं बताता। जो लोग पार्लर सीखना चाह रहे हैं वो सीख सकते हैं मेरे वीडियो देख के। ये देखिए बातों ही बातों में एक पैर कंप्लीट हो गया है और साथ में हमने दोनों पैर कंप्लीट कर दिए। सेम प्रोसेस से करने हैं और अच्छे से क्रीम लगा देनी है। आप देखिए कितने अच्छे से वैक्स हो गया, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। तो I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा है, तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपके से बहुत हेल्पफुल वीडियो लेके आने वाली हूँ आपके लिए, तो बने रहिए मेरे साथ। बाय।